जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम hiren hariyani है और आप देख रहे हैं live sound tutorial. हम Livesound के बारे में जो भी चीज़ें हैं, जानकारी है, वो हम आपको आ, देने की कोशिश करते हैं। कुछ ना कुछ जो मैं जानता हूँ वो सिखाने की मैं कोशिश करता हूँ। तो आज एक बात को हम समझते हैं कि किस प्रकार के polar patent mic में किस प्रकार से हमें मॉनिटर को सेट करना चाहिए। हर माइक के ऊपर एक polar patent बना रहता है, यानी एक माइक का एक polar patent रहता है, जिसके बारे में मैंने वीडियो एक बनाया है, वो आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। polar patent काफ़ी है, लेकिन ज़्यादातर Livesound में तीन टाइप के polar patent वाले माइक हम यूज़ करते हैं। एक तो कार्डियोइड, एक सुपर कार्डियोइड और एक ओमनी। ज़्यादातर इन तीन प्रकार के ही हम माइक का यूज़ करते हैं। तो भी हम समझते हैं कि किस प्रकार के माइक में हमें किस प्रकार मॉनिटर देना चाहिए। काफ़ी बार ये होता है कि ये माइक में विसलिंग होता है, वो माइक में विसलिंग नहीं होता है। इस टाइप का काफ़ी हम फेस करते हैं कि ऐसा ऐसा हो, हो रहा है, तो उसको हम थोड़ा सा बारीकी से समझेंगे। पहली बात तो ये कि कभी भी आप लाइव शो कुछ भी करते हैं तो लाइव शो में हम देखें कि हमारा monitor placement कितना सही सही हो रहा है, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। monitor placement ही तय करेगा कि आपके शो में आर्टिस्ट को कैसे मॉनिटरिंग मिलेगा और उसको कैसे सेटिस्फाइड होंगे। इन ईयर मॉनिटर का मॉनिटर का भी मैंने वीडियो बनाया है। तो पहले हम देखते हैं कि कार्डियोइड पैटर्न में जो माइक है उसको monitor placement हम कैसे कर सकते हैं। अगर कार्डियोइड माइक यहाँ पे सीधा है तो वो यहाँ से लेके इधर, यानी एक हार्ट जैसा शेप बनाएगा, वहां से वो माइक आवाज पकड़ेगा, साइड में से कम पकड़ेगा, पीछे बिल्कुल कम पकड़ेगा। तो ये कार्डियोइड पैटर्न है। इस टाइप के माइक अगर आपने यहाँ पे ऐसे सीधे लगाए हैं, वो चाहे तबला में लगाया हो वो चाहे ड्रम में लगाया हो, उस माइक का जिस तरफ फेस है, जिस तरफ उसका मुंह है, उसके सी आकार में, यानी उसके सामने से लेकर सी आकार में हम मॉनिटर प्लेस कर सकते हैं। मॉनिटर का डिस्टेंस मिनिमम छः फीट के आसपास होना चाहिए, मैक्सिमम दस फीट, पंद्रह फीट भी कर सकते हैं अगर बहुत ही बड़े पावरफुल साइड फील के लिए हम जो डालते हैं वो मॉनिटर है तो, यानी तो दस फीट से ज़्यादा हम मॉनिटर को दूर नहीं रखना चाहिए। तो छः फीट, कम से कम छः फीट से ज़्यादा नज़दीक होगी तो भी विसलिंग ज़्यादा करता है। तो उसी आकार में हम उसको मॉनिटर कर सकते हैं, यानी कार्डियोइड पैटर्न में सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है मॉनिटर को प्लेस करने की। पूरे सी शेप में हम कहीं पे भी मॉनिटर कर सकते हैं।
और दूसरा पैटर्न जो ज़्यादा यूज़ होता है वो है सुपर कार्डियोइड। ये ज़्यादातर सिंगर के लिए ये माइक होता है। सुपर कार्डियोइड पैटर्न में ये होता है कि वो <clears throat> सेम अपना कार्डियोइड पैटर्न की तरह तो वो आवाज़ पकड़ता ही है, जैसे अपनी कार्डियोइड पैटर्न है वैसे तो वो आवाज़ पकड़ेगा ही पकड़ेगा, लेकिन पीछे भी पूंछ की तरह वो कुछ आवाज़ कैप्चर करता है, पकड़ता है। तो उस पैटर्न में हम सीधे आगे बिल्कुल फ्रंट में हम मॉनिटर नहीं दे सकते, उसको हम साइड इस तरह से लेफ्ट और राइट दोनों साइड में हम मॉनिटर उसमें लगा सकते हैं। तो अगर सुपर कार्डियोइड आपका माइक है और अगर आप सुपर कार्डियोइड माइक में आप किसी सिंगर को मॉनिटर दे रहे हैं तो सीधा आगे नहीं दे। अब हर एक माइक में मेंशन किया रहता है कि ये किस को कौन सी polar patent इस माइक की है, तो माइक को आप देख लीजिए, उसमें polar patent बनाया हुआ भी रहता है, उसका चित्र भी रहता है, उसमें उसमें उसका फोटो भी रहता है। तो सुपर कार्डियोइड कोई भी अगर माइक है तो उसमें हमें क्रॉस में सीधा उसमें नहीं दे सकते, क्रॉस में ऐसे दे सकते हैं, साइड में भी दे सकते हैं। सुपर कार्डियोइड माइक ज़्यादातर बहुत पावरफुल रहते हैं, वो बहुत दूर से भी आवाज़ पकड़ने के लिए सक्षम होते हैं। तो जितना पावरफुल माइक है उतना हमें मॉनिटर का प्लेसमेंट थोड़ा सा दूर करना है ताकि हम प्रॉपर उसमें से हम आउट ले सके। और तीसरा पैटर्न है जो भी ज़्यादा वो भी यूज़ होता है, जो कॉलर माइक में रहता है, बटन माइक जिसको बोलते हैं, collar mic, head on mic है, फिर एयर माइक है या फिर स्टिक माइक है, उसमें polar patent रहता है, polar patent रहता है ओमनी, यानी हर तरफ से एक ही तरह की आवाज़ वो पकड़ेगा। वो सबसे तकलीफ देने वाला polar patent है, यानी कि उसमें कहीं पे भी आप मॉनिटर रखें वो ऐसे ही फील देगा जैसे माइक के सामने ही मॉनिटर हो, यानी कि उसमें सबसे ज़्यादा विसलिंग होने की चांसेस है। उसको आपको बहुत बैलेंस करना पड़ेगा क्योंकि वो चारों दिशा से पूरा गोल एरिया में आवाज़ पकड़ेगा। इसीलिए कभी-कभी भागवत कथा में यहाँ पे या कीर्तन में अगर कोई वक्ता पहले कार्डियोइड माइक यूज़ करते थे, बाद में कोई बड़े वक्ता को देख के मुझे स्टिक वाला माइक दे दो, तो काफ़ी लोगों ने स्टिक वाले माइक खरीद लिए। फिर उसमें polar patent उसमें भी आता है, अगर आप वो मेंशन करें कि हमें ओमनी वाला नहीं चाहिए, हमें कार्डियोइड चाहिए, तो उसमें भी अवेलेबल है स्टिक माइक में भी, तो उस टाइप का हमें लेना चाहिए। फिर ये होता है कि उसकी आवाज़ मॉनिटर में नहीं खुलती या फिर गाने में मज़ा नहीं आता, बोलने में थोड़ा सा मज़ा आता है। तो ये polar patent जो हमने समझी उसके हिसाब से हमें monitor placement करना चाहिए। इससे होगा ये कि आपकी मॉनिटर ज़्यादा पावरफुल खोल पाएंगे आप, और एक परफेक्ट माइक की polar patent के साथ परफेक्ट मॉनिटर का प्लेसमेंट कर पाएंगे, ताकि कंफ्यूज ना हो कि यार कल तो विसल नहीं आ रही थी, इस माइक में विसल आ रही है, उस माइक में नहीं आती। ऐसा नहीं होता। माइक की polar patent क्या है उसको समझ के मॉनिटर का प्लेसमेंट किया है तो विसल कम आ सकती है। मैं एक, अगर आप कमेंट करेंगे तो विसलिंग को दूर करने के लिए एनालॉग जो भी अपने इक्वलाइज़र है उससे कैसे विसलिंग को हम कैलिब्रेट कर सकते हैं, अलाइनमेंट कर सकते हैं, उसका भी मैं वीडियो लाने वाला हूँ। और इसका ख्याल रखिए, आप ज़्यादा अच्छा मॉनिटरिंग दे पाएंगे। भारत माता की जय।